Good morning to everybody. Combined study point पर आपका स्वागत है। स्वागत है आपका आज के इस यूट्यूब सेशन में और स्टार्ट करने जा रहे हैं BRL 105 that is customer service management. ठीक है, तो देखते हैं सब्जेक्ट के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर। ठीक है, यूनिट नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो इसके अंदर जो है आपके पास टोटल 17 यूनिट्स आती हैं और बेसिकली बहुत ही इजी चैप्टर है, ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी आपको। ठीक है, कस्टमर सर्विस यानी कि एक कस्टमर को सर्विसेज जब दे रहे होते हैं तो उस टाइम पर कैसे मैनेजमेंट होगी इसके ऊपर हम बात करेंगे, क्योंकि आप कर रहे हैं बी आर एल यानी कि, अ, रिटेल का कोर्स है आपका, तो रिटेल के अंदर, अ, डेफिनेट कस्टमर का सर्विस मैनेजमेंट तो आएगा ही, राइट। तो बी आर एल में यही आएगा कि जैसे फर्स्ट चैप्टर में कस्टमर सर्विस का मीनिंग आ जाएगा, उसके बाद क्लासिफिकेशन है, सेलिंग का प्रोसेस है, ठीक है, अ, सेलिंग करने के लिए रिटेलर के अंदर क्या स्किल होनी चाहिए, कस्टमर की एक्सपेक्टेशंस क्या होती हैं, सर्विस क्वालिटी क्या है, कस्टमर का एक्सपीरियंस मैनेजमेंट कैसे किया जाएगा, ठीक है, कस्टमर लॉयल्टी, उसके बाद आपके पास ग्रीवेंस और कंप्लेंट सिस्टम आ जाएगा कि कस्टमर की कंप्लेंट को कैसे सोल्व किया जा रहा है, सर्विस रिकवरी आ जाएगी, ठीक है, इंटरनल मार्केटिंग आ जाएगी, कम्युनिकेशन ऑफ कस्टमर ये आ जाएगा, ठीक है, customer communication technology, customer services, customer की मेजरिंग, ठीक है, तो मतलब इस तरह की चीज़ें हैं जो इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाली है। ठीक है, चैप्टर नंबर वन से शुरुआत करते हैं, unit number one, introduction to customer service. देखिए, कस्टमर सर्विस का अगर हम सीधा-सीधा सा मीनिंग निकालें तो इसका मतलब ये होता है जो कस्टमर की ज़रूरतें हैं, जो कस्टमर की नीड है और जो उसकी एक्सपेक्टेशन है। देखो, नीड अलग होता है और एक्सपेक्टेशंस अलग होता है। जैसे नीड का मतलब तो ये हो गया कि वो, अ, उसको एक सामान की ज़रूरत थी और उस सामान की ज़रूरत को पूरा करने के लिए कस्टमर जो है वो मा-, मार्केट में आया है, रिटेलर ने उसको वो प्रोवाइड कर दिया, यानी उसको नीड को तो सेटिस्फाई किया, लेकिन उसके बाद कस्टमर को सर्विस किस तरह से दी गई, यानी क्या वो प्रोडक्ट प्रॉपरली उसको डिलीवर हुआ है या नहीं, क्या उसकी एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक जो क्या जैसा कस्टमर एक्सपेक्टेशन लगा करके आया था क्या वो एक्सपेक्टेशन उसकी पूरी हुई है, तो वही क्या होता है, बेहतर कस्टमर सर्विस होता है। जैसे कि कस्टमर को फैसिलिटी दे दी कि भाई आपका जो प्रोडक्ट है वो होम डिलीवरी कर दी जाएगी, ठीक है, आपका ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट नहीं आएगा, ठीक है, इस तरह की चीज़ें आती हैं कस्टमर सर्विस के अंदर और उसकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं उनको पूरा करने की कोशिश की जाती है।
ठीक है, कस्टमर सर्विस के अंदर क्या-क्या आता है? Taking the care of customer need, ठीक है, कस्टमर की नीड क्या है उसको जानना, उसकी एक्सपेक्टेशंस के, अ, थोड़ा सा बियॉन्ड जा कर के काम करना, वो कस्टमर सर्विस में आएगा। नेक्स्ट इज कस्टमर इंटरैक्शन रखना, सो that कि कस्टमर जो है वो स्विच ना करे, एक रिटेलर से दूसरे रिटेलर की तरफ ना जाए, ठीक है। Being at the best with every customer, customer के साथ अपना बिहेवियर अच्छा रखना है, ये भी कस्टमर सर्विस का ही पार्ट है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू जेनेथम बेटनर, इन्होंने क्या बोला है, customer service is the service provided in support of a company core product. जो कंपनी का प्रोडक्ट है उसके अलावा जो कंपनी कस्टमर के लिए करती है, कस्टमर को जो भी सर्विसेज प्रोवाइड करती है वो आपका क्या हो जाएगा, कस्टमर सर्विस हो जाएगा, ठीक है। कस्टमर के बारे में कुछ फैक्ट हैं, जैसे कि कहता है कि 32% ऑफ कंज्यूमर जो है वो इन स्टोर एक्सपेरिमेंटल मोमेंट को एंजॉय करते हैं। 95% ऑफ कंज्यूमर जो है कोविड के, अ, सेफ्टी प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग स्टोर, अ, ये रहने दीजिए, ये आपको करने की नीड नहीं है, ठीक है, जस्ट डाटा दिया हुआ है, कोई इसकी इंपॉर्टेंस नहीं है। ओके, अब आगे आता है कि कस्टमर सर्विस हम करते रहे हैं या कस्टमर सर्विस मैनेजमेंट करते हैं तो इसके फ़ायदे क्या हैं। सबसे पहला फ़ायदा है help to retain the customer. अगर कस्टमर को बेहतर सर्विस देंगे, है ना, कस्टमर के साथ हम अच्छे से बिहेव करेंगे, उसकी जो प्रॉब्लम है उसको फटाफट से सोल्व कर देंगे, तो हमारा कस्टमर हमारे पास रहेगा, वो कहीं दूसरे क-, रिटेलर शॉप के पास स्विच नहीं करेगा। तो एक लंबे टाइम तक कस्टमर को अगर रिटेन करना है तो उसको कस्टमर सर्विसेज प्रोवाइड करनी होंगी। Secondly, excellent product management. Number two क्या है कि भाई हम कस्टमर को एक प्रोडक्ट एज अ सर्विस दे रहे हैं तो एक्सीलेंट तरीके से दे रहे हैं, बेस्ट तरीके से दे रहे हैं, ठीक है। कस्टमर जो है वो हमारी सर्विसेज से बहुत ज़्यादा खुश रहेगा, ठीक है। ऐसा भी नहीं है कि कस्टमर को अपना एडवांटेज लेने देना है, ठीक है, उसके ऊपर भी हमें नहीं करना, ठीक है। बट ये है कि, अ, एज अ रिटेलर हमें प्रोडक्ट अच्छे से डिलीवर करना है according to the need of customer. Boost the employee retention. Retailer जो है कस्टमर को, अ, अपने एम्प्लॉय की तरह रखेगा, ठीक है। जैसे कि, अ, फर्म के अंदर एम्प्लॉय की इंपॉर्टेंस होती है कि अगर एम्प्लॉय, अ, चला गया तो डेफिनेट क्या हो जाएगा, काम सारे रुक जाएँगे। तो वैसे ही हमें कस्टमर के साथ डील करना होगा, ठीक है, क्योंकि अगर कस्टमर, अ, हमारे पास है तभी तो एम्प्लॉय के लिए भी काम है। अगर एम्प्लॉय को काम ही नहीं मिलेगा तो वो क्या करेगा, वो छोड़ के चला जाएगा फर्म, राइट। तो इसीलिए एम्प्लॉय रिटेंशन को भी ये बूस्ट करेगा, क्योंकि नॉर्मल सी बात है, अगर कस्टमर के पास सर्विस होगी, कस्टमर प्रॉपरली उस रिटेलर शॉप के पास काम करेगा, वहाँ से सामान परचेज करेगा, ज़्यादा क्वांटिटी में खरीदेगा, तो, किसकी ज़रूरत पड़ेगी? एम्प्लॉय की ज़रूरत पड़ेगी। तो एम्प्लॉय भी रिटेन रहेंगे फर्म के साथ, वो कहीं और जाए नहीं जाएँगे। Proactively address the customer issue. हाँ जी, कस्टमर सर्विस मैनेजमेंट जो है कस्टमर के प्रॉब्लम्स को, उसके इश्यूज़ को एड्रेस करने का भी काम करती है और उनकी प्रॉब्लम को जल्दी से जल्दी सॉर्ट आउट करती है। Boost the customer life line value, मतलब कस्टमर को लाइफ टाइम तक हम रिटेन करके रख सकते हैं अगर उसको अच्छी सर्विस दे रहे हैं, ठीक है। और इससे क्या होगा, कंपनी की रेवेन्यू बढ़ेगी और जो मार्केटिंग का एक्सपेंडिचर है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। अच्छा, इससे क्या होता है, कंपटीशन एडवांटेज भी मिलेगा, क्योंकि अगर हम अच्छे से सर्विसेज दे रहे हैं तो हमारा कस्टमर तो पक्का हो गया, वो कहीं दूसरी तरफ शिफ्ट नहीं करेगा। अगर हमने कोई कमी रखी, कोई पुअर सर्विसेज प्रोवाइड की हैं तो उस केस में ही हमें प्रॉब्लम होगी, अदरवाइज नहीं होगी, ठीक है। अगर एक कस्टमर को खुश कर दिया तो वो अपने भाई को लेकर आएगा, अपनी बहन को लेकर आएगा, अपने फ्रेंड्स को लेकर आएगा, अपनी फैमिली मेम्बर्स को लेकर आएगा, है ना। तो ये चेन जो है वो बनती चली जाएगी, वो रेफरेंस देता चला जाएगा, राइट, इस तरह से। कस्टमर सर्विस पे, ठीक है, और प्रॉपरली है जो इसके ऊपर एक बजट तैयार किया जाता है ताकि हम कस्टमर सर्विस प्रोवाइड कर सकें। ये भी रिटेलर का ही काम होगा। किस तरह की सर्विस इसमें आती हैं? Good service, bad service, average service, exception service, poor service and no feedback, ठीक है। देखिए गुड कस्टमर सर्विस का मतलब क्या है? इंप्रूवमेंट इन सर्विस। जो आप सर्विस दे रहे हो उसमें थोड़ा सा चेंज कर दो, इंप्रूवमेंट ले आओ, वो क्या है? गुड कस्टमर सर्विस है। बेस्ट क्या होगा? बेस्ट ये होगा कि जिससे जो हमने प्रॉमिस किया है कस्टमर से, उस प्रॉमिस को हमने कंप्लीट किया, with in the time complete किया, तो हम क्या होंगे? बेस्ट का miss best customer service provider होंगे, ठीक है। ठीक है, कस्टमर जो है वो कोई प्रॉब्लम लेकर आया कि उसके प्रोडक्ट में ये दिक्कत है और आपने उनको ये कह दिया कि भाई आप चले जाओ, घर चले जाओ, आपका सामान आपके घर पहुँच जाएगा, ठीक है, हम इसको एक्सचेंज करवा के घर पे पहुँचा देंगे। तो ये क्या है? एग्जाम्पल है बेस्ट कस्टमर सर्विस का, ठीक है। एवरेज कस्टमर सर्विस और एक्सेप्शनल। एवरेज क्या है? मतलब जो नॉर्मली कस्टमर चाहता है उसको वो चीज़ प्रोवाइड हो जाए, तो वो क्या है? Average customer service. Exceptional क्या है कि मतलब कस्टमर ने सोचा भी ना हो ऐसी हमने कोई सर्विस उसको दी है, ठीक है, वो क्या होता है? एक्सेप्शनल, जो उसने एक्सेप्ट ही नहीं करा, एक्सपेक्ट ही नहीं किया, ठीक है। पुअर कस्टमर सर्विस यानी हम एक्सपेक्टेशन को, कस्टमर की एक्सपेक्टेशन को पूरा नहीं कर पा रहे, तो वो क्या है? पुअर कस्टमर सर्विस है, ठीक है। ये अलग-अलग सर्विस के एग्जाम्पल भी हैं, आप पढ़ सकते हो इजीली। और सेल्स पर्सन का एक इम्पॉर्टेंट रोल रहता है भाई, ठीक है, आपको पता ही है।
गुड कस्टमर सर्विस में क्या आएगा, एक मेमोरी पावर जनरेट होएगी, ठीक है, कस्टमर के माइंड में ये बात चली जाएगी कि भाई हाँ वो सोप जो है वहाँ की सर्विस अच्छी है, ठीक है, कस्टमर की एक्सपेक्टेशन को वो पूरा कर पाएगा, कस्टमर को रॉयल्टी, लॉयल कस्टमर हमें मिलेंगे, कस्टमर को ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, प्रॉफिट में फ़ायदा हो सकता है, पब्लिसिटी जो है वो अच्छी होएगी, फर्म की जो है वो पॉजिटिव इमेज क्रिएट होगी, है ना, ये सारी चीज़ें इसमें आएंगी। और अगर एक बार इमेज बन गई तो कस्टमर रिपीटेडली क्या करेगा, परचेज भी करेगा, लॉन्ग टर्म के लिए रहेगा। बैड सर्विस क्या करती है, नेगेटिव मेमोरी डालेंगी कस्टमर के ऊपर, बेस्ट एक्सपीरियंस उसका होगा, कस्टमर जो है वो टूट जाएंगे, है ना, और ज़्यादा फर्म को लॉस होएगा, नेगेटिव पब्लिसिटी होएगी, नेगेटिव इमेज क्रिएट हो जाएगी, लीगल कॉम्प्लिकेशन आ सकती हैं, प्रॉब्लम, अ, इस तरह की आ सकती है, कस्टमर केस भी तो कर देते हैं, है ना, तो कस्टमर, अ, जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है उसके मुताबिक वो अपने राइट का यूज़ कर सकता है। तो ऐसे करके बैड कस्टमर सर्विस के इम्पैक्ट रहेंगे। उसके बाद है कस्टमर का एक्सपीरियंस को इम्प्रूव करना क्यों ज़रूरी होता है। सिंपल सी बात है, अगर कंपनी प्रॉफिट चाहती है, अभी एट प्रेजेंट वो प्रॉफिट कमा रही है, इन फ्यूचर भी चाहती है कि भाई ऐसे ही प्रॉफिट आगे बढ़े, तो डेफिनेट उसको रिसर्च वर्क भी करना पड़ता है और कस्टमर का एक्सपीरियंस अच्छा करना पड़ेगा, तभी वो हमारा एक पक्का कस्टमर बन पाएगा। लॉयल्टी इंक्रीज होएगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद है कस्टमर सर्विस में क्वालिटी क्या होनी चाहिए। इमोशनली इंटेलिजेंट, मतलब कि जब आप कस्टमर सर्विस दे रहे हो तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आप कस्टमर के साथ कोई गलत चीज़ करो, ठीक है, कोई भी गलत एक्टिविटी नहीं होंगी। इमोशनली इंटेलिजेंट मतलब आप राइट तरीके से एड्रेस को इशू करेंगे, प्रॉब्लम्स को इशू करेंगे, ठीक है। टाइमली यानी टाइम के अकॉर्डिंग, कस्टमर ने जब कंप्लेंट दी तो उसका रिस्पॉन्स उसको क्विकली मिल गया, फास्टर मिल गया। एम्पैथेटिक, जो कस्टमर सर्विस टीम है वो कस्टमर के साथ एम्पैथी रखेगी अगर उसके साथ कोई मिस हैपनिंग हुई है, कोई प्रॉब्लम हुई है, है ना, इस तरह से। अटेंटिव, ठीक है, रिटेल इंडस्ट्री में कस्टमर प्रॉब्लम को लेकर वो अटेंटिव हो, मतलब ऐसा ना हो कि कंप्लेंट आज डाली है और उसका रिस्पॉन्स दस दिन बाद आ रहा है, है ना, तो अटेंटिव रहना होगा कस्टमर सर्विस टीम को। फुल ऑफ अल्टरनेटिव, उसके पास अल्टरनेटिव होने चाहिए, अगर एक नहीं है तो दूसरा सेल्समैन हो वहाँ पे, ठीक है, अल्टरनेटिव के होना जरूरी होगा। ऑनरशिप, एक्सीलेंट का सर्विस प्रोवाइड कर, करेंगे ताकि कोई ऑनरशिप राइट इसका ना ले पाए। पर्सनलाइज कस्टमर सर्विस होनी चाहिए, यानी अपने घर जैसा माहौल कस्टमर को देना है। इंस्पायरिंग, सो that वो हमारे पास लॉन्ग टर्म के लिए रह जाए, ठीक है।
ठीक है। पैरामीटर क्या है कि हम गुड सर्विस दे सकते हैं। लिसनिंग, कस्टमर की कंप्लेंट को अच्छे से सुनो, उसके बाद रिएक्ट करो। पॉजिटिव एटीट्यूड रखो, है ना। ऐसा नहीं है कि भी कस्टमर तो कंप्लेंट लेकर आया और आप उसको डांट रहे हो, आप उसको जो है वो, अ, लड़ाई झगड़ा कर रहे हो, है ना, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। कम्युनिकेशन में क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है। कस्टमर को कॉन्फिडेंस देना है ताकि वो अपनी बात अच्छे से रख पाए। कस्टमर जो है उसको लगा लगना चाहिए कि हाँ ये जो फर्म है, ये जो स्टोर है, वो उसको इम्पोर्टेंस दे रहा है, है ना, उसको इम्पोर्टेंट फील करवाना है, ठीक है। कस्टमर की कन्वीनियंस का ध्यान रखेंगे, स्टैंडर्ड ऑफ एम्प्लॉय है उसका ध्यान रखेंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर हम बात करते हैं कि बैरियर्स क्या होंगे, प्रॉब्लम कब आएगी, प्रॉब्लम कब आएगी कि कस्टमर सर्विस अच्छी नहीं है, अगर हमने एटीट्यूड अच्छा नहीं रखा, कस्टमर के साथ अच्छे से बातचीत नहीं करी, जो सेल्समैन है वो काम करके तो आया है लेकिन कस्टमर के साथ लड़ाई करके आया, तो वो क्या है, अनहेल्पफुल एटीट्यूड है। लेजीनेस दिखा रहे हैं, कस्टमर की प्रॉब्लम को सुन ही नहीं रहे, कस्टमर से इंटरेक्ट ही नहीं कर रहे, कम्युनिकेशन स्किल अच्छी नहीं है, ठीक है, टाइम मैनेजमेंट अच्छी नहीं है, या कस्टमर जो है वो बोल के गया था कि भी आज दोपहर तक सामान डिलीवर होना चाहिए, लेकिन वो हुआ है ती, तीन दिन बाद, है ना, तो टाइम मैनेजमेंट अच्छी नहीं है। Lack of knowledge, problem knowledge की आ सकती है। डीमोटिवेशन कि भाई आप एम्प्लॉय के पास अगर एम्प्लॉय को हम मोटिवेट नहीं रखेंगे तो वो अपना काम अच्छे से नहीं करेगा, तो हमें डीमोटिवेशन नहीं करनी, कस्टमर को मोटिवेट करके रखना है, सॉरी एम्प्लॉय को मोटिवेट करके रखना है, सो that वो अपने कस्टमर के साथ अच्छे से बातचीत कर पाए। इसके अलावा ट्रेनिंग की प्रॉब्लम है कि भाई एक जो रिटेलर कंपनी है वो फ्रेशर को ना रख के एक ऐसे व्यक्ति को लेकर आए जो ट्रेंड हो, है ना। ट्रेनिंग की अगर कमी है तो ट्रेनिंग पूरी प्रॉपर करवाएँ, उसके बाद कस्टमर से डील करने का मौका दें, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इफेक्टिवली कस्टमर सर्विस को देंगी, कस्टमर सर्विस प्रोवाइड करेंगी। उसके बाद टर्म आती है single bagger and double bagger. देखो सिंगल एंड डबल बैगर क्या है? A person putting the customer shopping into bag in a supermarket is called bagger. ठीक है जी, कि भाई आप कस्टमर, कस्टमर ने जो भी सामान लिया है उसको एक बैग में डाल दिया तो वो क्या है, उसका बैग हो गया। सिंगल बैगर क्या है कि भाई कस्टमर की ग्रोसरी आइटम है उसको उसने डाल दिया है और कैश कलेक्ट कर लिया, सिंगल बैगर है। ठीक है, यहाँ पे प्रॉपरली क्या होता है, लिमिट होती है कि उस कैपेसिटी, कैरिंग कैपेसिटी कितनी है उस बैग की, वो उसमें लिखी हुई होती है, वो सिंगल बैगर है। और डबल बैगर होता है कि उसके अंदर हम अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से एक्स्ट्रा बैग उसको दिया जाता है, इसको हम एक्स्ट्रा बैग बोल सकते हैं। ठीक है, कि भाई उनके पास ये बैग तो है और उसके अलावा उसको हमने एक्स्ट्रा कुछ दे दिया, ठीक है, वो चीज़ें।
बस दैट्स it, इतना काफ़ी है इसमें से। ये फिर से वही चीज़ें हैं। अफेक्टिव कस्टमर सर्विस क्या होंगी, नो your product, product के बारे में नॉलेज आपको हो, पॉजिटिव एटीट्यूड आपका हो, प्रॉब्लम सॉल्विंग बिहेवियर होना चाहिए, रिस्पॉन्ड आपका क्विकली होना चाहिए, पर्सनलाइज होने चाहिए आप, कस्टमर की रिक्वायरमेंट को ध्यान रखना होगा, सपोर्ट देंगे कस्टमर को, उसकी प्रॉब्लम को दूर करेंगे, एक्टिव लिसनिंग रखो, अपने वर्ड्स पर कायम रहो, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं जो इफेक्टिवली हमें कस्टमर सर्विस को जो है वो मोटिवेट करेगी। उसके बाद अगला जो यूनिट आता है वो क्या है, customer service classification. Unit number two में हम क्या डिस्कस करेंगे, कस्टमर सर्विस क्लासिफिकेशन की कस्टमर सर्विस क्या-क्या हो सकती हैं। अब हमने कस्टमर सर्विस का मीनिंग पढ़ लिया, भाई कस्टमर जो चाहता है, जो खरीदना चाह रहा है, उसके अलावा एक्स्ट्रा उसको क्या मिला है वो कस्टमर सर्विस है, है ना। तो क्लासिफिकेशन देखते हैं इसका। सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स, सबसे पहले ये आपका रिस्पॉन्सिव अप्रोच होती है। सिंपल सी बात है भाई, अगर कस्टमर के साथ हम डील कर रहे हैं तो डेफिनेट उसको रिस्पॉन्ड भी तो करेंगे। <clears throat> कस्टमर की कोई कंप्लेंट है उसको सोल्व करेंगे, ठीक है। कस्टमर सामान लेने आया, उसको अगर सेल्समैन अटेंड ही ना करे, है ना, तो क्या होगा, एक नेगेटिव इमेज डालेंगे। तो रिस्पॉन्सिव अप्रोच होना ज़रूरी है। एम्पैथी अप्रोच, एम्पैथी यानी कस्टमर प्रॉब्लम को लेकर के उसको समझाना है, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या होगा वो अच्छे से, प्यार से, हारमोनियस तरीके से बताना होगा। नॉलेजेबल एजेंट, जो स्टाफ काम कर रहा है उसको प्रोडक्ट की प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई कोई भी प्रोडक्ट है और क्वालिटी को लेकर के उसे नॉलेज नहीं है या प्राइस को लेकर उसे नॉलेज नहीं है, तो वो एक अच्छी कस्टमर सर्विस नहीं होगी। प्रोफेशनलिज्म होना चाहिए, ठीक है। प्रोफेशनलिज्म मीन्स कि भाई हमें बहुत ज़्यादा फ्रेंडली भी नहीं होना है, ठीक है, एक प्रोफेशनल तरीके से डील करनी है। हाई अडेप्टेबिलिटी, डिफरेंट कस्टमर होते हैं, अलग-अलग उनकी नीड है, तो कस्टमर की ज़रूरतों के हिसाब से हमें उनकी प्रेफरेंस और रिक्वायरमेंट को जानना होगा और फिर सर्विस डील करनी होगी। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, कस्टमर की प्रॉब्लम को पहले सुनो, समझो और उसके बाद उसका सॉल्यूशन क्या होगा वो उसको समझाओ। अप्रोच इन पेशेंस, मतलब कि पेशेंसली डील करना है, लड़ाई झगड़ा करके या फिर एक फास्ट तरीके से डील नहीं करना। कस्टमर की प्रॉब्लम को सुन रहे हैं तो अच्छे से सुनो, फ्रस्ट्रेशन नहीं निकालनी, सिंपल सी बात यह है। कंसिस्टेंसी बनाए रखनी है ताकि आपका कस्टमर के ऊपर ट्रस्ट बना रहे। ट्रस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा लॉन्ग टर्म सर्विस रिलेशन के लिए।
प्रोएक्टिव इफेक्टिव कस्टमर वही है जो कस्टमर कस्टमर सर्विस वही होती है जहाँ पे कस्टमर की ज़रूरतों को पूरा कर दिया जाए। पर्सनलाइजेशन यानी एजेंट को पर्सनली डील करनी है सारी प्रॉब्लम। मल्टी चैनल सपोर्ट हम दे सकते हैं, अकॉर्डिंग टू डिपेंड करता है कंपनी के प्रोडक्ट पर। फीडबैक इसमें इन्वॉल्व हो, कस्टमर सेंट्रिक सारी एक्टिविटी होनी चाहिए, ठीक है। लैंग्वेज आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए, फॉलो अप होना चाहिए, यानी कस्टमर की प्रॉब्लम को लेकर आपका रिस्पॉन्ड चार्ट भी होना चाहिए जहाँ पर आप कस्टमर के रिस्पॉन्स को चेक करो, ठीक है। स्ट्रेस मैनेजमेंट पर ध्यान दें, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। कम्युनिकेशन स्किल आपका बढ़िया हो तो इनसे क्या होगा, एक तरीके से कस्टमर सर्विस अच्छी हो पाएगी। कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये सारे। अब इसमें देखो सबसे पहले प्री ट्रांजैक्शन एलिमेंट आएगा जहाँ पे रिटेलर मल्टीपल प्रोडक्ट में डील करता है, ठीक है। ट्रांजैक्शन एलिमेंट क्या है, जहाँ पे रिटेलर क्विक रिस्पॉन्सिवनेस के साथ काम कर रहा है। पोस्ट ट्रांजैक्शन एलिमेंट में उसकी सेल्स सर्विस आ जाएगी, ठीक है। तीनों अलग अलग चीज़ें हैं, यानी यहाँ पे तो उसके प्रोडक्ट हैं भाई, वो किस प्रोडक्ट में डील करता है, यहाँ पे वो ट्रांजैक्शन करेगा और यहाँ पे कस्टमर के साथ सेल्स सर्विस का पार्ट आएगा, ठीक है। अलग अलग चीज़ें हैं जैसे कि सुपरमार्केट होते हैं, कोस्टेको होते हैं, आइकिया होते हैं, एग्जाम्पल्स हैं ये, आप इनको अच्छे से मतलब कि अगर पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है। ये सारे रिटेलर्स के एग्जाम्पल हैं। अमेज़न हुआ आपका, फ्लिपकार्ट हुआ, एप्पल हुआ, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं, पढ़ सकते हो, कोई ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्लासिफिकेशन ज़रूरी है। क्लासिफिकेशन ऑफ कस्टमर सर्विस, सबसे पहले है इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन का मतलब ये है कि भाई कस्टमर को जानकारी देना, कस्टमर जो क्वेश्चन पूछे उसका जवाब दो, वो भी एक सर्विस का ही पार्ट है। अब चाहे वो कॉल पर ही बात कर रहा हो, कॉल पर भी अगर वो बात करता है तब भी हमें जवाब देना होगा, और अगर वो पर्सनली आकर के मिल रहा है तब भी हमें जवाब देना होगा। कंसल्टेशन, कस्टमर के जो क्वेश्चंस हैं उनको पोलाइट तरीके से सोल्व करो, that is consultation. Order taking मतलब जहाँ पे हम कस्टमर से ऑर्डर को क्या करेंगे, रिसीव करेंगे, ठीक है, उसका ऑर्डर नोट करेंगे। हॉस्पिटैलिटी यानी आपका बोलने चालने का तरीका, आप कस्टमर से डील कैसे करते हो, सर्विस किस तरह से प्रोवाइड कर रहे हो। सेफ कीपिंग यानी कस्टमर जहाँ पे लगे उसको कोई पर्सनली कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है, वो जो रिटेल स्टोर की लोकेशन है वो ऐसी होनी चाहिए, सेफ लगे कस्टमर को, ठीक है। एक्सेप्शन, एक्सेप्शन क्या होंगी, नॉर्मल सर्विस डिलीवरी से एक्स्ट्रा जो आपने चीज़ें करी वो क्या है, एक्सेप्शन है। बिलिंग, बिलिंग क्या है, बिल, डील का पार्ट होता है भाई, कस्टमर ने अगर कोई सामान खरीदा तो उसको बिल देना भी जिम्मेदारी बनती है। और लास्ट में क्या होगा, पेमेंट होगा, ठीक है।
Customer service का एकमात्र गोल क्या है? सेटिस्फैक्शन। सिंपल सी बात है, ये तो कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है भाई। कस्टमर को सेटिस्फाई करना चाह रहे हैं, इसीलिए हम ये कस्टमर सर्विस करते हैं। Goal of the customer service क्या है गोल इसके? कस्टमर की लॉयल्टी बनाए रखना, ठीक है, अपने आप को ब्रांड की तरह ट्रीट करना, क्योंकि अगर हम ब्रांड हैं तो हमारी सर्विस भी अच्छी होनी चाहिए। टाइमली जो है वो सॉल्यूशन देना, फास्ट सॉल्यूशन देना प्रॉब्लम को लेकर। कस्टमर का डिससेटिस्फैक्शन क्यों है उसको दूर करना, उसका कारण जानना, ठीक है। कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू को बढ़ाना, ठीक है, कस्टमर के रिटेंशन को इम्प्रूव करना, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आएँगी। प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ेगी, यानी आपका प्रोडक्ट डिलीवर करने का तरीका कितना फास्ट है, आपका चैनल और मीडिया कैसा है, ठीक है। रेटिंग और रिव्यू आपको बढ़ाने होंगे, वैल्यूएबल फीडबैक कलेक्ट करने होंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं जो प्रोडक्ट को अच्छा करेंगी या हमारी प्रोडक्ट की सर्विस को बढ़ाएगी, ठीक है। तो कुछ ऐसा नहीं था कि भाई आपको ना समझ आए या बहुत ज़्यादा टिपिकल कुछ हो, है ना, इजी सा है बिल्कुल। नेक्स्ट है कि how to provide the quality service, कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं। आपका लीडरशिप माइंड होना चाहिए, मतलब जो सेल्समैन है उनके ऊपर एक सुपरवाइजर होना ज़रूरी है। जैसे आप मॉल में जाते हो तो वहाँ पे हर डिपार्टमेंट में मिलेंगे, सेल्समैन भी मिलते हैं और उनके सुपरवाइजर भी मिलते हैं। क्यों? ताकि एक क्वालिटी सर्विस दी जा सके। Company product service must be good, quality of the product must be good, है ना। आपका प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए जिसके ऊपर ब्रांड लिखा हो और आप कस्टमर उस पर इजीली क्या कर पाए, विश्वास कर पाए। कस्टमर सर्विस डिपार्टमेंट अलग से बना होना चाहिए जो प्रॉपरली सिर्फ इसी काम पर डील करे कि कस्टमर को क्या सर्विस देनी है और क्या सर्विस नहीं देनी। कस्टमर सर्विस को properly chart wise clearly define करना होगा कि कौन सा काम किस एम्प्लॉय का है, ठीक है, वो चीज़। बस service agent will be trained, जो भी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, जो एजेंट हैं वो प्रॉपरली ट्रेंड होने चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं भाई। चैप्टर थर्ड क्या है? प्रोसेस ऑफ सेलिंग। सेलिंग का प्रोसेस क्या होता है, देखिए सबसे पहले सेल के लिए प्रिपेयर करना। यहाँ पे काम कौन करेगा? रिटेलर करेगा। अब उसे कोई सामान बेचना है, एग्जाम्पल के लिए जैसे कि अभी फेस्टिवल्स का सीजन आ रहा है, है ना, तो फेस्टिवल चल रहे हैं, दिवाली जैसे आने वाली है, तो दिवाली से पहले किस चीज़ का स्टॉक इकट्ठा किया जाएगा, है ना, जो भी क्रैकर्स हैं इनका स्टॉक इकट्ठा होगा, तो प्रिपरेशन हो रही है, है ना। स्टेप नंबर वन क्या है? प्रिपरेशन टू सेल, यानी सेलिंग से पहले जो भी मटेरियल आपको चाहिए होगा उसको हम क्या करेंगे, प्रिपेयर करेंगे। नंबर टू क्या है? Positive frame of the mind, यानी कस्टमर की सर्विस पर वही मोटो दोबारा से कि गुड सर्विस देनी है ताकि हमारी सेल को हम बढ़ा पाएँ।
ठीक है। Know your retailer company, company के बारे में जानकारी, उसके प्रोडक्ट के बारे में जानकारी होना जरूरी है। उसके बाद है कंपनी का प्रोसीजर, कि कंपनी किस तरह से स्टेप क्या है उसके, वो परचेजिंग कैसे कर रही है, सेलिंग कैसे कर रही है, उसका प्रोसीजर क्या होगा, ठीक है। Meeting and greeting the customer, उसके बाद है कि कस्टमर के साथ मुलाकात कैसे हो, कस्टमर के साथ प्रॉपरली बातचीत करें, ठीक है। कस्टमर फील द मर्केंटाइज, वो मतलब कि जब भी स्टोर पर जाएगा तो उसे लगना चाहिए कि वो एक स्टोर में आया हुआ है, मर्केंटाइज स्टोर में है। प्राइस टैग उसके आइटम्स पर दिखना चाहिए, पर्टिकुलर सेक्शन होना चाहिए जहाँ पे वो कस्टमर टाइम स्पेंड कर पाए, उसके पास बास्केट होनी चाहिए, ठीक है। साइज वगैरह वो चेक करता है, प्रॉपर हैंडलिंग करता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। एज आ सेल्समैन आपको कस्टमर के साथ साथ चलना होगा, ठीक है, और उसके हिसाब से ही हम उसको ग्रीट करेंगे। सर मैम इस तरह से आप बोलेंगे तो कस्टमर को भी अच्छा लगेगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। इनमें कुछ है ऐसा? आई कांटेक्ट और आपके चेहरे पर एक स्माइल होनी चाहिए, आप फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हो ऐसा नहीं लगना चाहिए, ठीक है। कॉन्फिडेंस के साथ आपको डील करना है क्योंकि you have a knowledge of customer, knowledge of the product, product के बारे में डिटेल नॉलेज आपके पास है। हमें कस्टमर का कॉन्फिडेंस विन करना होता है, ज़्यादा टाइम उसके ऊपर लगाएँगे, ठीक है। ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा उसको टाइम देना है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा परचेज करे। ब्रांड के ऊपर उसकी पॉजिटिव इमेज रखनी है कि भाई पॉजिटिव वर्ड बोलनी है ब्रांड के बारे में, है ना। पास्ट एक्सपीरियंस आप बता सकते हो प्रोडक्ट के बारे में कि आ, कोई कस्टमर आया था, वो उन्होंने इतना बार यूज़ किया, है ना। किसी पर्टिकुलर पर्सनालिटी का नाम आप ले सकते हो। कस्टमर सेटिस्फैक्शन इन्हांस करने के लिए हम ये कर रहे होते हैं। कॉम्पिटिटिव एडवांटेज ये देता है, ठीक है, और हमारे कस्टमर के ऊपर एक इमेज बनती है सो that हम अच्छे से काम कर पाएँ। सेल्स की कन्वर्सेशन कैसे स्टार्ट होंगी? बिगिनिंग द सेल कन्वर्सेशन. तो सबसे पहले हम कस्टमर से मिलते हैं और हेलो हाय करेंगे, है ना। How may I help you, है ना, हम ये बोलेंगे how may I help you as a salesman. उसके बाद supporting sales opportunity, sales opportunity यानी अब यहाँ से काम शुरू हो जाएगा। आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी बताना शुरू करोगे, मतलब आपके रिटेलर शॉप के पास किस किस प्रोडक्ट में डील होती है, स्पेसिफिक आप उसका डिस्क्रिप्शन देना स्टार्ट करेंगे। देन कस्टमर नीड और वांट को आइडेंटिफाई करना। अब आपने प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दे दी, फिर आपको ये पता लग जाएगा कि कस्टमर की ज़रूरत क्या है, बातों बातों में पता लग ही जाएगा, ठीक है। ठीक है, जैसे कि आ, कोई लेडी है, उनके साथ कोई बच्चा है, ठीक है, छोटा बच्चा है, तो उसके साथ कैसे डील करना है, ठीक है, उनको अनकंफर्टेबल ना लगे, है ना, तो वो चीज़ों का ध्यान रखना, वो भी कस्टमर की नीड का ही पार्ट होती है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप कर सकते हो, इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी कर सकते हो, ताकि उनको अच्छा ना अच्छा लगे, है ना। उसके बाद है नीड एंड वांट जानने के बाद हम प्रोडक्ट मैच करेंगे कि भाई हम कस्टमर की ज़रूरतें हमें पता लगी, उनकी वांट्स पता लगी, तो क्या हमारे पास उस अकॉर्डिंगली प्रोडक्ट है, तो हम वो चीज़ देखेंगे। Suggest a product, first of all हम प्रोडक्ट सजेस्ट करेंगे, बताएँगे कि हमारे पास ये प्रोडक्ट है। Linking customer need to product feature, customer की ज़रूरत को जान लिया हमने और उस ज़रूरत को कस्टमर के प्रोडक्ट के साथ हमने ऐड करके उसको समझाना होगा, ठीक है। उसके बाद अगर उसे कोई प्रॉब्लम आती है, कस्टमर के ऊपर को ऑब्जेक्शन है, कोई प्रॉब्लम है, तो उसको दूर करने की जिम्मेदारी भी सेल्समैन की है, ठीक है। पहले उसको सुनेगा, समझेगा और फिर उसका सॉल्यूशन देगा, ठीक है। अलग-अलग तरीके होते हैं ऑब्जेक्शन से डील करने के, बाईपास it, ठीक है। ऑब्जेक्शन को आप ये कह सकते हो कि भाई आ, अभी मेरे पास इसका सॉल्यूशन नहीं है, मैं इन फ्यूचर आपको बता दूँगा, है ना, ये भी कह सकते हो। आंसर कर सकते हो, कंफर्म कर दोगे, एक्सेप्ट एंड बैलेंस, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ऑब्जेक्शन वैलिड होगा और आप उसके साथ इजीली डील नहीं करोगे। अगर कोई प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है तो उसके बारे में आप कैसे समझाओगे उन्हें, ठीक है। ऑफर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, यानी कि आ, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है तो उस केस में हमें प्रोडक्ट की और डिटेल जानकारी भी देनी पड़ सकती है, है ना, ताकि उसको हम प्रॉपरली क्या कर पाएँ, कन्विंस कर पाएँ, ठीक है। प्राइस को लेकर ऑब्जेक्शन हो तो वो कैसे डील करेंगे, ठीक है। अलग-अलग तरीके की चीज़ें हैं। प्री एम्प्ट है, कस्टमर बार्गेनिंग करेगा, है ना, ऑब्जेक्शंस उठाएगा, तो कैसे डील करते हैं, उसकी शॉर्टकमिंग कैसे दूर करेंगे, ठीक है, समझ रहे हैं। And last one is closing the sale, confirming and closing the sale. यहाँ पे हम एक सिग्नल देते हैं कि भाई सेल्समैन अब सेल का प्रोसेस कंप्लीट कर रहा है। नॉन वर्बल सिग्नल हो सकता है, ठीक है। आप प्रोडक्ट को पिकअप कर लेते हो और जाने के लिए तैयार हो जाते हो, तो क्या होगा, सेल्समैन को समझ आ जाएगा ना कि भाई हाँ कस्टमर की शॉपिंग कंप्लीट हो गई।
Merchandise the buying signal, आप जो है वो डायरेक्टली काउंटर पर जाते हो अपनी बिलिंग के लिए, है ना, तो ये भी एक सिग्नल है। वर्बल सिग्नल है, आप बातचीत करके बता रहे हो, ठीक है। तो अलग-अलग तरह से हम क्लोज करते हैं। एज्यूमिंग एग्रीमेंट होता है इसमें कि भाई आप एज्यूम कर रहे हो कि कस्टमर ने डिसीजन ले लिया, आपकी एडवाइस को, आपके सजेशन को, सेल्स पर्सन की सजेशन जो है उसे मान लिया है, तो वहाँ पे बात ख़त्म हो जाएगी, सेल्समैन को अब ज़्यादा बोलना नहीं पड़ेगा। Ask the customer to decide, हम उसको कहते हैं कि भाई डिसाइड कर लो कि आपको सामान लेना है या नहीं लेना है, ठीक है। अल्टरनेटिव बताते हो आप उसको, अगर दो है तो दो में से एक कैसे वो चूज़ करे उसके लिए हम समझा सकते हैं। पेपर वर्क कंप्लीट कर लेता है अगर वो, है ना, या अपने माइंड को रिफ्रेम करता है तो हम समझ जाएँगे ना कि कस्टमर जो है वो आगे प्रोसीड करना चाहता है, ठीक है, आगे जो है वो डील करना चाह रहा है, अभी उसका काम जो है वो ख़त्म हो गया, इन फ्यूचर वो क्या कर सकता है उसके ऊपर वो बात करेगा, है ना, तो ये चीज़ है। उसके बाद यूनिट नंबर फोर क्या है, रिटेल सेलिंग स्किल। अब नॉर्मल सी बात है, जो सेल्समैन में स्किल है इसके ऊपर क्वेश्चन स्किल का ही आएगा कि भाई जो रिटेलर है उसकी स्किल क्या-क्या हो सकती है, ठीक है। सबसे पहले है सेल्फ सर्विस। सेल्फ सर्विस क्या है, कस्टमर फर्स्ट अराइव, वो कैश काउंटर पर आया, उसने क्या करा, ऑर्डर प्लेस किया, ठीक है। सेल्फ सिलेक्शन, इसमें क्या होगा, डिस्काउंट वगैरह दिया जाएगा। फुल पर्सनल सर्विस क्या है, लाइफस्टाइल मॉडल स्टोर, इस तरह का एग्जांपल इसमें आएगा, जहाँ पे, अ, काफ़ी सारे प्रोडक्ट में डील होती हो। हाइपर मार्केट सेलिंग अप्रोच, जहाँ पे रिटेल स्टोर बहुत ज़्यादा बड़ा हो, ठीक है, हर प्रॉब्लम के लिए, हर तरह की सर्विस के लिए अलग-अलग डिपार्टमेंट हो, वो हाइपर मार्केट सेलिंग अप्रोच है। M O M P O P, M O M क्या है, they are catchment store, kirana store जैसे बोल सकते हो, किराने के स्टोर होते हैं जो, वो इसमें आएँगे। सिंगल ब्रांड आउटलेट, जो सिर्फ एक ही प्रोडक्ट में डील करते हैं। स्ट्रीट वेंडर, गलियों में घूमने वाले जो वेंडर्स हैं, ठीक है। उसके बाद है जो रिटेलर का स्टाफ है उसे क्या काम करना चाहिए, डिपार्टमेंट में हमेशा वो अवेलेबल रहेगा, कभी ऐसा नहीं होगा कि वो एबसेंट है। अगर एबसेंट है तो अपनी जगह किसी दूसरे को, अ, जो है वहाँ पर लगा करके जाएगा। बॉडी लैंग्वेज स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, कस्टमर को अप्रोच करना आना चाहिए, ठीक है। प्रोडक्ट की नॉलेज उसके पास हो, maintain eye contact with customer, ठीक है। कॉन्फिडेंस इससे बना रहेगा। Way to help the customer, है ना, इसके ऊपर वो बात करेगा।
उसके बाद है कि जब आप सेलिंग करने वाले हो एज अ सेल्समैन, जब आप कस्टमर से डील करने वाले हो तो आपका एटीट्यूड कैसा होना चाहिए। एटीट्यूड के लिए बस आपने पॉजिटिव, पॉजिटिव बात रखनी है कि भाई, अ, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए कस्टमर को लेकर। आपकी बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव हो, पॉजिटिव सेल्फ टॉक, आपका बोलचाल का तरीका अच्छा होना चाहिए ताकि कस्टमर को डील करने में कोई दिक्कत ना आए। सेल्फ अफर्मेशन यानी सेल को लेकर आप प्रॉपरली कन्फाइंड हो, ऐसा नहीं हो कि आपको नॉलेज नहीं है, आपको प्रोडक्ट के प्राइस का नहीं पता है ना। तो हर तरह की छोटी से छोटी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, तभी आप प्रॉपरली डील कर पाओगे। पर्सनल हाइजीन, आपका अपीयरेंस, आपका बोलने का तरीका, राइट, वो चीज़, आपका हेयर स्टाइल कैसा है, आपके नेल, ठीक है, आपका क्लोथिंग सेंस किस तरह का है, conservative watch should be worn, मतलब ऐसा होना चाहिए कि लगना चाहिए कि भाई आप एक सेल्समैन हैं, है ना। आपका अपीयरेंस भी मैटर करेगा। नीटली आपको अपने शूज़ पॉलिश करने हैं, ये सारी चीज़ें हैं। अपने आप को प्रिपेयर करना है कि कैसे शॉप में डील करोगे, ठीक है। कस्टमर वोक यानी कस्टमर जब बात करता है उसके साथ चलना होगा हमें, तो उसके साथ डील कैसे करेंगे, प्रॉपरली उसकी बातों को मानेंगे कैसे, है ना। तो ये सारी अप्रोच होती हैं। Keep your professional tool kit, आपके पास प्रोफेशनल टूल किट हमेशा रेडी रहनी चाहिए। प्रोडक्ट नॉलेज की इंपॉर्टेंस होनी चाहिए, मतलब आपको प्रोडक्ट के बारे में जानकारी हो, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि अब आपके पास नॉलेज है तो कस्टमर की हर दिक्कत का, हर समस्या का आप समाधान बता पाओगे। कॉन्फिडेंस इससे ग्रो होगा, इंथुजियाज्म आएगा आपके अंदर प्रोडक्ट को लेकर, ठीक है। और एक बेस्ट सेलिंग टूल होता है इंथुजियाज्म, ठीक है। प्रोडक्ट के बारे में जानकारी कैसे इकट्ठी कर सकते हो, मार्केटिंग से, ठीक है। सेल रिप्रेजेंटेटिव है, ट्रेनिंग सेशन आप लगा सकते हो जो कंपनी कंडक्ट करवाती है, टेस्टिमोनियल्स हैं या रोल प्लेइंग है, लेक्चर्स मेथड्स होते हैं, तो काफ़ी सारे ट्रेनिंग मेथड भी होंगे जिससे आपकी प्रोडक्ट नॉलेज बढ़ेगी, ठीक है। बस, तो इसमें ना आपका सेल्स पर्सन का रोल दिया हुआ है कि सेल्स पर्सन क्या रोल प्ले करता है, कौन से फैक्टर हैं जो उसके काम को पूरा करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा चैप्टर था पूरा, जिसमें हम लोगों ने यूनिट फोर तक चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। यहाँ तक का कर लीजिएगा आज, बाकी सारे यूनिट हम नेक्स्ट क्लास के साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। This is for today only, thank you so much.